नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Kark Rashi, सूर्य का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। सूर्य 15 जुलाई को Kark Rashi में प्रवेश करेंगे और 16 जुलाई को कर्क संक्रांति मनाई जाएगी। सूर्यदेव मिथुन राशि में अभी तक विराजमान थे। अब वो जब Kark Rashi में आएंगे तो यहाँ पर 15 अगस्त तक रहेंगे। तो सूर्यदेव के राशि परिवर्तन से आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, जानेंगे विस्तार से। देखिए, सूर्य आत्मा के कारक हैं। 16 जुलाई को जैसे ही वो तड़के सुबह Kark Rashi में आएंगे, 19 जुलाई को पुष्य नक्षत्र में प्रवेश करेंगे, 2 अगस्त को आश्लेषा नक्षत्र में और 16 अगस्त को मघा नक्षत्र में गोचर करेंगे। इसके बाद वो सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। तो Kark Rashi चंद्रमा की राशि है और जब यहाँ पर सूर्य आएंगे चंद्रमा की राशि में, तब इसकी स्थिति क्या होगी। सूर्य गुरु के साथ लाभ संबंध बनाकर चलेंगे, राहु के साथ नवम पंचम योग, राहु की दृष्टि से दृष्ट और शनि से षडाष्टक योग। तो बुध के लिए जो स्थिति बनी हुई है, यहाँ पर सूर्य चूंकि स्वयं क्रूर ग्रह हैं और शनि से षडाष्टक योग बनाएंगे, तब थोड़े और खिलेंगे, बलवान हो जाएंगे। तो सूर्य पिता के कारक ग्रह हैं, आत्मा के कारक ग्रह हैं, अग्नि का ग्रह भी कहा गया है। चंद्रमा माता, करुणा, जल का ग्रह है, मन का ग्रह है। तो सूर्य पिता हैं और चंद्रमा माता है। बस ये समझ लें कि माता के घर पिता आ रहे हैं। तो सूर्य जो अनुशासन के कारक ग्रह हैं, तो माता की राशि में जैसे ही आएंगे तब अनुशासन में कुछ थोड़ी कमी आएगी, राहत मिलेगी। क्योंकि सूर्य जब भी Kark Rashi में आते हैं तो श्रावण माह लगभग आ ही जाता है, मानसून लाते हैं, अग्नि की जो तपिश है वो कम हो जाता है। तो सूर्य के कर्क में आने से सूर्य की शक्ति कम नहीं होगी, बल्कि उ-, उनका गुण और बढ़ जाएगा। तो ये परिवर्तन आपके ऊपर क्या प्रभाव डालेगा, क्योंकि तीन नक्षत्र में सूर्य परि-, अ, स्नेह स्नेह, जैसे हमने शुरुआत में आपको बताया कि वो परिवर्तन भी करेंगे। अब जो शुभ रवि पुष्य नक्षत्र बनता है, सूर्य का Kark Rashi में जाना अच्छा होगा, क्योंकि Kark Rashi में तीन नक्षत्र आते हैं, पुनर्वसु, पुष्य और आश्लेषा। तो बृहस्पति का नक्षत्र, शनि का नक्षत्र और बुध का नक्षत्र, यानी पुनर्वसु, पुष्य और आश्लेषा नक्षत्र तीनों ही Kark Rashi में है और तीनों नक्षत्र में जब सूर्य गोचर करेंगे तब उसका प्रभाव आपके ऊपर क्या पड़ेगा, चलिए जानते हैं विस्तार से।
Kark Rashi, सूर्य का यह राशि परिवर्तन आपके लिए ठीक है पर बहुत अच्छा नहीं है। मंगल का राशि परिवर्तन भी आपके लिए ठीक है, तो मिले जुले परिणाम मिलेंगे। तो फैमिली लाइफ यानी कि पारिवारिक जीवन का ध्यान रखिए, पारिवारिक मामलों में सावधानी रखिए, नहीं तो मानसिक तनाव होगा। वैसे तो चोट चपेट से बचने की भी आवश्यकता है। मानसिक तनाव और चोट चपेट ये परेशानी आपको रहेगी, बेवजह टेंशन रह सकता है, बेवजह दुर्घटनाएं हो सकती हैं। मंगल की वजह से कुछ फायदे भी होंगे, जैसे कि करियर के मामलों में सफलता मिलेगी, करियर में कोई नई शुरुआत हो सकती है, कोई नया मौका आपको मिल सकता है और मंगल की वजह से करियर में आपको सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य का, स्वास्थ्य के मामलों में खासकर तनाव से बचें, टेंशन कम लें, परेशानी है और क्या करेंगे, नियमित रूप से भगवान सूर्य को एक लोटा जल अर्पित करें तो आपको बहुत हद तक राहत मिलेगी। तो सूर्य का ये गोचर आपकी राशि में होने जा रहा है, Kark Rashi में। सूर्य धनपति बनकर आपकी राशि में गोचर करेंगे तो भाग्य का साथ तो मिलेगा क्योंकि धन आएगा। राहु के साथ सूर्य का संबंध नवम पंचम होगा तो कुछ बदनामियां भी देगा, इसलिए बदनामियों से बचना है, अपनी आंखों का ख्याल रखना है। शनि के साथ षडाष्टक योग बनाएगा तो थोड़ी परेशानी यहाँ पर देगा आपको। तो यहाँ इस गोचर में अगर हम ज्योतिष की माने तो दिलचस्पी जगेगी आपकी गुप्त विद्याओं की तरफ और इस समय गहराई से चीज़ों को समझने का आप प्रयास करेंगे। कर्म से कर्म से यानी कि जितना आप मेहनत करेंगे उतना ज़्यादा आप सफल होंगे। आशावादी बनिए, पॉजिटिव सोच रखिए और कर्म करने से पीछे मत हटिए। सरकारी नौकरी करते हैं तो उच्चाधिकारी के साथ रिश्तों को थोड़ा ख्याल रखें, उनके साथ रिश्ता प्रतिकूल ना हो जाए, ध्यान रखिएगा, तालमेल बनाए रखें, पिता के साथ तालमेल बनाए रखें। जितना उनकी इज्जत करेंगे उतना सूर्य सुफल देगा, धन मान सम्मान यश बढ़ेगा। तो दाम्पत्य जीवन की बात करें तो अहंकार बस थोड़ी परेशानी है रिश्तों में। जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें तो उत्तम रहेगा। खासकर आंखों का आपको अपना ख्याल रखना है या फिर सर्दी जुकाम जैसी चीज़ें हो सकती है, ब्लड प्रेशर की समस्या परेशान कर सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें तो उत्तम है। पिता के साथ संबंध भी बेहतर है और भगवान सूर्य को नियमित रूप से प्रणाम करें और वहीं पर खड़े होकर एक बार हनुमान चालीसा पढ़।